चलिए मेरे दोस्त, आज शुरू करते हैं Nalin academy शिक्षा मंत्र पे आपका हार्दिक स्वागत रहेगा। और शुरू करते हैं आज आपका रिमाइंडर बुक जो था, जो कि आपको थंबनेल में डाल दिया जाएगा। इस बुक के बारे में बता दिया भी गया है इंस्टाग्राम पे, ठीक है, तो जाइएगा फॉलो कर लीजिएगा उस पर। और आपको Nalin academy पे आपका पीडीएफ और ये सब पीडीएफ, जितने भी पीडीएफ हों या जो अपडेट दिया जाता है वो आपको टेलीग्राम पे भेज दिया जाता है। तो देखिए, शेरशाह सूरी, बाबर, हुमायूं, ये तीन मैं करवा चुका हूँ। आज चलिए अकबर का करने चल रहे हैं, क्योंकि मुगल काल स्पेशल चल रहा है जिसमें बीच में शेरशाह सूरी आया था तो उसका शुरू हुआ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं मेरे दोस्त, और अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिए, और बीच में गलती हो तो क्षमा करें। तो चलेंगे शुरू करते हैं। पहला प्रश्न से शुरू करते हैं, अकबर के बचपन का नाम क्या था? देखिए शुरुआत ही है कि अकबर का बचपन का नाम, तो बक, आप अकबर बीरबल, अकबर का सीरियल देखे होंगे तो उसका नाम जलाल था, ठीक है। तो अकबर का बचपन का नाम अगर बोला जाए तो जलाल बोलिएगा, ठीक है। बहुत ईजी प्रश्न था ये, ऐसे ही प्रश्न अगर पूछते तो बल्ले बल्ले, नहीं पूछे तो, है ना, क्योंकि देखिए बचपन का नाम हुमायूं का, बाबर का, बाबर का बचपन का नाम पूछ चुका है, ठीक है, लेकिन हुमायूं का अभी तक नहीं पूछा है और ना अकबर का, अगर पूछते तो, तो बल्ले बल्ले। चलिए, अकबर का जन्म जो है अमरकोट के, ठीक है, अमरकोट कहाँ, अमरकोट के राजा विरसाल, याद रखिए राजा विरसाल के महल में कब हुआ था, यह प्रश्न है। लेकिन यहाँ तीन प्रश्न बनते हैं। क्या अकबर का जन्म कहाँ हुआ? तो अमरकोट। अमरकोट के कहाँ? तो राजा विरसाल के महल में हुआ था, ठीक है। अमरकोट में राजा विरसाल का महल था, वहाँ अकबर का जन्म हुआ, ठीक है। अब जन्म हुआ तो कब हुआ, डेट तो होना चाहिए, जैसे हम लोग का बर्थडे होता है, मान लीजिए आपका तेईस, चौबीस, पच्चीस ऐसे बर्थडे हो रहे हैं, तो अकबर का भी होना चाहिए। तो अकबर का जो जन्म है पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को हुआ, ठीक है। तो क्या करिएगा, पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को हुआ था। तो अकबर का जन्म जो है अमरकोट के राजा विरसाल के महल में पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है, पंद्रह सौ बयालीस को, याद रखिएगा। तो अकबर का बचपन का नाम जलाल है, आप स्पीड करके पढ़ लेंगे, ठीक है। मैंने करंट अफेयर अपडेट कर दिया है और एक शॉर्ट video मैं रूटीन बनाकर, अ, शॉर्ट video आपको दे दूंगा, आप वो शॉर्ट video देख लीजिएगा, टाइमिंग के अनुसार आ जाएगा। थोड़ा सा नेट के इशू के कारण थोड़ा लेट हो सकते हैं, लेकिन एक से दो घंटे ही होंगे, ज़्यादा नहीं होंगे, तो तैयार रहिएगा, ठीक है। आपका सेट प्रैक्टिस हमेशा आप रात में दस बजे फिक्स है तो फिक्स है। ठंड में हो सकता है थोड़ा ठंड आ रहा है तो थोड़ा कम कर दें, नौ बजे कर दें, आठ बजे कर दें, लेकिन अगर दस बजे है तो दस बजे ही चलेगा। और मस्ती है, रात में पढ़ते समय सब दिन भर पढ़िए और रात में सेट प्रैक्टिस करिए। अकबर को पहली बार किस अवस्था में गजनी की सूबेदार मिली? सूबेदारी मतलब सूबेदारी जो है मिली थी। तो अकबर को जो है पहली बार जो है किस अवस्था में गजनी की सूबेदारी मिली? तो वो जब नौ वर्ष का था ना, तभी उसका सूबेदारी का जो है कहिए कि मिला था, सूबेदारी करने का, वो भी गजनी का, ठीक है।
आगे चलते हैं, गजनी में अकबर का संरक्षक कौन था? अब अकबर का संरक्षक अगर पूछा जाए तो दो थे, लेकिन अगर पूछे गजनी में संरक्षक कौन था इसका, तो याद रखिएगा मुनिमन, मुनीमन खां। मुनीमन खां जो था वो गजनी का, गजनी में जो जब गजनी का सूबेदार बना था उस समय संरक्षक के रूप में, बॉडीगार्ड के रूप में मुनीमन खां को रखा गया था। बहुत ही ये प्रश्न था और बहुत बार पूछता है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि अकबर से प्रश्न है तो बहुत सारे प्रश्न बनेंगे मेरे दोस्त। हुमायूं, ठीक है, हुमायूं ने अकबर को युवराज कब घोषित कर दिया? तो हुमायूं जब था तो याद रखिएगा अकबर को घोषित कर दिया था कि ये राजा बनेगा, सम्राट बनेगा, ठीक है, या मुगल शासक का एक प्रमुख राजा के रूप में, इसे युवराज के रूप में, उसमें बच्चा था इसलिए युवराज के रूप में घोषित किया था, ठीक है। तो याद रखिएगा सर हिंद जीतने के बाद, मतलब कहने का मतलब शेरशाह सूरी मर गया था, उसके बाद वो मौका देख के अपना दिल्ली जो है जितनी भी मुगल सत्ता जो जहाँ जहाँ कब्जा था वो अपने हा-, हाथ में ले लिया। कौन? हुमायूं। उसे लेने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट था सरहिंद जीतने के बाद। तो सरहिंद जीत लिया था, उसके बाद क्या हुआ, 1555 में जीता था, याद रखिएगा हुमायूं। उसी समय अकबर को युवराज घोषित कर दिया था। समझ रहे हैं मेरी बात को, ध्यान से सिर्फ सुनिएगा, बहुत ही वन लाइनर प्रश्न है और मैं नहीं चाहता कि वन लाइनर को oneliner नहीं करूं, थोड़े से डिटेल जरूरी है। अब युवराज तो अकबर बन गया, ठीक है, युवराज जो है अकबर बन गया। अब युवराज का संरक्षक बताइए, बॉडीगार्ड अब होना चाहिए। अब जैसे गजनी का, जब गजनी पर गद्दी पर बैठा था, सूबेदार बना था, सूबेदारी संभाली थी अकबर, तो उस समय कौन था? मुनीम खान, मुनीम खान था। अब लेकिन यहाँ पे क्या है कि युवराज जब घोषित हो गया अकबर, तो संरक्षक के मतलब जो है किसे नियुक्त किया था, ये प्रश्न है, लेकिन बताइएगा कौन था? तो याद रखिए बैरम खां को। जैसे ही युवराज घोषित हुआ तो बैरम खां जो था वो बॉडीगार्ड के रूप में बना दिया गया। किसका? तो अकबर का बॉडीगार्ड, संरक्षक कहिए, बॉडीगार्ड कहिए, जो कहिए, सुरक्षा के लिए। अब इस बात पे हुआ कि बैरम खां तो हो गया, ठीक है। अब हुआ कि अकबर का राज्याभिषेक कब होगा भाई? तो राज, अकबर का राज्याभिषेक 14 फरवरी 1556 ईस्वी को हुआ, ठीक है, ये प्रश्न है। अकबर का राज्याभिषेक जो है 14 फरवरी 1556 में हुआ, ये तो आप जान रहे हैं कब हुआ, तो पंद्रह, 1556 में। लेकिन 1556 में कहाँ हुआ ये प्रश्न बन गया, ठीक है। हो सकता था पूर्णतः अकबर का राज्याभिषेक जो है कनला कालानौर में जो है हुआ था, लेकिन कब हुआ था? तो 14 फरवरी 1556 में। क्वेश्चन को अप डाउन कर सकता है, ये ध्यान रखिएगा। तो अकबर का राज्याभिषेक 14 फरवरी 1556 में कहाँ हुआ? तो याद रखिएगा कलानौर में, याद रखिएगा कलानौर में हुआ था, याद ध्यान रखेंगे, ठीक है। बार बार ध्यान से सुन लीजिएगा, ये सोते जागते सुन सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, याद हो जाएंगे। अकबर जो है किस उपाधि के साथ राज सिंहासन पर बैठा था? अकबर जो है अब गद्दी पर बैठा है, तो गद्दी पर जब बैठा, जब राज्याभिषेक हो गया, कब हुआ राज्याभिषेक? आप सवाल है बताइएगा। तो 14 फरवरी 1556 में कालानौर में हुआ था, याद रखिएगा। और ये अकबर किस उपाधि के साथ से राज सिंहासन पर बैठा था? तो अकबर बादशाह गाजी के रूप में वो राज सिंहासन पर बैठ गया था। कौन बैठा था? तो अकबर बैठ गया था। किस तरह? बादशाह गाजी के रूप में बैठा था। अब सवाल उठता है कि अब जो संरक्षक था उसके बारे में कुछ तो सवाल बनना चाहिए।
तो अकबर ने सम्राट बनने पर बैरम खां को कौन सी उपाधि दी? जैसे ही सम्राट बना अकबर तो जो उसका संरक्षक बॉडीगार्ड बैरम खां था, ठीक है, उसको क्या नाम से बोला, उपाधि दिया? खाने खाना की उपाधि दिया, ठीक है, खाने खाना की उपाधि दिया है बैरम खां को, ठीक है। अब सवाल उठता है कि चलिए तो बताइए आगे, बैरम खां अकबर का संरक्षक कब तक रहा? अब उम्र भी होता है, एक समय भी होता है, लेकिन 1556 ईस्वी से 1560 ईस्वी तक होता है, ठीक है। तो बैरम खां जो है अकबर का संरक्षक कब तक रहा? तो 1556 से 1560 ईस्वी तक रहा, ठीक है। इसमें कहीं कहीं कहानियों में है कि अकबर जो है बैरम खां को मरवा देता है, कहीं कहीं होता है कि अकबर को ये पता ही नहीं चलता, बैरम खां को मतलब बैरम खां को मार दिया जाता है। तो बहुत ऐसा सवाल है, ठीक है। चलिए, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो क्वेश्चन तो आप देख लिए, कब से रहा था? 1556 से 1560 तक रहा था, याद रखिएगा। अब सवाल उठता है, ठीक है, अब सवाल उठता है क्या, तो चलिए शुरू से अभी जहाँ तक पढ़ाई हुआ है सब तो स्पीड कर लेते हैं, ठीक है। बताइएगा अकबर का बचपन का नाम क्या है, बताइएगा, कमेंट करिएगा अकबर का बचपन का नाम बताइएगा मेरे दोस्त, अकबर का बचपन का नाम बताइए, क्या नाम है? जलाल, ठीक है। अकबर का जन्म जो है अमरकोटा के राजा विरसाल के महल में कब हुआ था ये बताइएगा, आप जवाब दीजिए फटाफट, आपके जुमा पे आना चाहिए। कब हुआ था मैंने करवाया, बताइए, 15 अक्टूबर 1542 को। बताइएगा अकबर को पहली बार किस अवस्था में गजनी का सूबेदारी मिली, बताइएगा जल्दी बताइए, कौन सा वर्ष था? 9 वर्ष में, ठीक है, क्लियर। आगे चलेंगे, गजनी में अकबर का संरक्षक कौन था? गजनी में जब वो बैठा था, सूबेदारी किया था, उसमें जो है कौन था? मुनीम खां था। कौन था संरक्षक? मुनीम खां। बॉडीगार्ड कौन था? आगे बताइए, अकबर जो हुमायूं ने अकबर को युवराज कब घोषित किया, बताइएगा, हुमायूं ने अकबर को कब किया? तो याद रखिएगा सरहिंद जीतने के बाद 1555 में। जवाब देते रहेंगे, आपसे सवाल है ये, बताइएगा युवराज कब जब युवराज अकबर बन गया था, ठीक है, युवराज जो है, युवराज अकबर का संरक्षक किसे नियुक्त किया गया, ये सवाल है, बताएंगे किसे नियुक्त किया गया मेरे दोस्त? तो बैरम खां को, ठीक है। चलिए आगे बताइए, अकबर का राज्याभिषेक 14 फरवरी 1556 ईस्वी में कहाँ हुआ, ये बताइए, कहाँ हुआ, जल्दी जवाब दीजिए फटाफट। कालानौर में, ठीक है। अकबर किस उपाधि के साथ राज सिंहासन पर बैठा, बताइएगा, बताइएगा अकबर किस उपाधि के साथ राज सिंहासन पर बैठा, फटाफट जवाब दीजिए। अकबर बादशाह गाजी के रूप में। चलिए अब बताइए, अकबर जब है, अकबर ने सम्राट बनने पर बैरम खां को किस मतलब किसकी उपाधि दी, कौन सी उपाधि दी, ये पूछ रहा है, बताइएगा जल्दी जल्दी फटाफट जवाब दीजिए, कौन सी उपाधि? तो बैरम खाने खाना। चलिए आगे चलते हैं, आगे बताइए जो है, बताइए बैरम खां जो है अकबर का संरक्षक कब तक रहा, ये बताइए, कब तक रहा था ये बताइए। तो 1556 से 1560 जो है यहाँ तक देख लिया कि अकबर ने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अपने, अपने को किससे मुक्त किया, तो याद देखिए हरमत दल से मुक्त कर दिया था पंद्रह सौ बासठ में। अब यहाँ सवाल उठता है कि अकबर ने कौन-कौन से जो है समाप्त किया था जो कि आसानी हो पब्लिक के लिए, जनता के लिए। तो याद रखिएगा अकबर ने तीर्थ यात्रा पर जो है जो कर होता था तीर्थ यात्रा पर समाप्त कर दिया। तो कब समाप्त किया यह सवाल उठता है, तो पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। तो कौन किया, तो पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में अकबर ने पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में तीर्थ यात्रा पर जो कर था वो समाप्त कर दिया था पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, है ना। अकबर ने जो है जजिया कर पर जो प्रतिबंध था उसे हटा दिया। प्रतिबंध मतलब प्रतिबंध कब लगाया था, ठीक है, प्रतिबंध लगाने का मतलब होता है रोक, ठीक है, जजिया कर चल रहा था, ठीक है, तो अकबर ने क्या किया कि जजिया कर पर प्रतिबंध लगा, जो है प्रतिबंध जो था कब लगाया था, प्रतिबंध कहने का मतलब रोक, रोक लगा दिया पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। तो कहने का मतलब है कि जजिया कर समाप्त करने वाला जो है अकबर कब किया था जजिया कर को, तो पंद्रह सौ चौंसठ। समझ गए। क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है जजिया कर जो है कर समाप्त किया था पंद्रह सौ चौंसठ में, कौन किया था, तो अकबर किया था, ठीक है। ऐसे सवाल भी घूमते हैं, बस ध्यान रखिएगा। अब चलिए अकबर का थोड़ा सा युद्ध के बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। अकबर का हल्दी घाटी का युद्ध जो है पंद्रह सौ छिहत्तर में, जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। किसके बीच हुआ था ये प्रश्न बन गया। तो हल्दी घाटी का युद्ध पहला प्रश्न आप देखिए, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ, पंद्रह सौ छिहत्तर में, ठीक है। तो अब किसके किसके बीच होगा, तो अकबर तो शासनकाल में था ही, ठीक है, तो अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुआ था। याद रखिएगा, अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हल्दी घाटी युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। चलिएगा, ठीक है। अब आगे सवाल बनता है कि अकबर ने काबुल की सूबेदारी किसे सौंपी। अब भाई इतना युद्ध जीतेगा, राजा है तो अकेले तो नहीं कर सकता, तो किसी को सूबेदार के रूप में तो बैठाएगा ना। तो याद रखिएगा अकबर ने काबुल पर जो है, अकबर ने काबुल की सूबेदारी किसे सौंपी थी ये बताइएगा आप, ठीक है, किसे सौंपी ये बताइए। तो याद रखिएगा वक्थु, वक्थु, याद रखिएगा वक्थु निंसा, याद रखिए निंसा बेगम को। याद रखिएगा ऐसे नाम जो है अचानक आप उच्चारण करते हैं तो वहाँ पे थोड़ी दिक्कत होगी। तो याद रखिएगा वक्थु निंसा बेगम को। याद रखिएगा अकबर ने काबुल की सूबेदारी किसे सौंपी, तो वक्थु निंसा बेगम को सौंपी है, याद रखिएगा। आगे बनता है कि अकबर ने कश्मीर विजय के लिए किसे भेजा। अब कश्मीर पे जीतना तो चाहिए ना, अब पूरे इंडिया को जीतना बनता है। तो अकबर ने कश्मीर विजय के लिए किसे भेजा, तो याद रखिएगा भगवान दास एवं कासिम, कासिम खां को। तो सवाल उठा कि भगवान दास और कासिम खां को कहाँ भेजा, तो कश्मीर भेजा। कौन भेजा, तो अ-, अकबर। कौन भेजा, अकबर। याद रखिएगा। तो अकबर ने काबुल की सूबेदारी किसे सौंपी, तो वक्थु निंसा बेगम को। अकबर ने कश्मीर विजय के लिए किसे भेजा, तो भगवान दास एवं कासिम खां को। पहले क्या था ना कि राजा महाराजा थे भाई, जितना अगर जीतेंगे नहीं तो ईगो हट हो जाएगा, और ईगो सबसे बड़ी बात थी उस समय, तो इसलिए तो लड़ाई होता था, नहीं तो होता थोड़ी, ठीक है। इतिहास बहुत है, कहता है कभी कुछ कभी कुछ, किसी को अच्छा तो किसी को बुरा, किसी को बुरा तो किसी को अच्छा। अब कहा नहीं जा सकता, सिर्फ हम लोग को एग्जाम के लिए पढ़ना है, इसमें क्या। दक्षिण भारत का प्रवेश, लेकिन इतिहास का जानकारी बहुत ज़रूरी है। इतिहास अगर नहीं जानते तो विचार नहीं बदलते, यह ध्यान रखिए।
दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है? अब देखिए दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार, अकबर के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है? तो खान देश को। किसे? खान देश को मानते हैं, याद रखिएगा। तो दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसे मानते हैं? खान देश को, याद रखिएगा। अब बात है कि अकबर ने खान देश को कब जीता? अब अकबर जो है खान देश को कब जीता? तो पंद्रह सौ इक्यानवे में, मतलब फिफ्टीन नाइन्टी वन में, ठीक है। तो याद रखिएगा इक्यानवे में जीत गया था कौन? तो अकबर। कौन सा? तो खाने देश को जीता था, जो कि दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार माना जाता है खान देश, ठीक है। आगे चलेंगे, अकबर ने सम्राट की उपाधि कब ग्रहण की? अब अकबर जो है गाजी तो था, गाजी बन के रहा था, अब सम्राट की उपाधि तो दक्षिण विजय के बाद जो है अपने आप को सम्राट घोषित कर लिया था, उपाधि धारण कर लिया था अकबर सम्राट के रूप में, ठीक है। तो दक्षिण विजय के बाद तो दक्षिण का प्रवेश द्वार कौन था? खान देश को। खान देश को जीता था फिफ्टीन नाइन्टी वन में। फिफ्टीन नाइन्टी वन में जब जीता तो उसी समय वो सबसे बड़ा इसके लिए युद्ध मानता था, इसलिए अकबर ने सम्राट की उपाधि धारण कर ली, ठीक है। आगे चलिए, अबुल फजल की हत्या किसने की थी बताइएगा। अब देखिए अबुल फजल है, अबुल फजल तो अकबर के राज दरबार में रहने वाले थे, तो बताइएगा अबुल फजल की हत्या किसने की थी? तो याद रखिएगा बुंदेला सरदार वीर सिंह बुंदेला ने। तो याद रखिएगा अबुल फजल की अगर बात करें कि हत्या किसने की थी, तो बुंदेला सरदार जो थे वीर सिंह, बुंदेला जो सरदार थे वीर सिंह बुंदेला, उन्होंने हत्या कर दी थी अब्दुल फजल को, अबुल फजल को, ठीक है। आगे क्या है कि अकबर की मृत्यु 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी में हुआ था। इसका मतलब ये नहीं कि मृत्यु हो गई तो अभी और नहीं, अभी आए, ठीक है। अकबर की मृत्यु जो है 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी में हुआ था, में किस कारण हुआ था, ये प्रश्न बन गया। तो आप जान गए कि मृत्यु कब हुआ, 16 अक्टूबर 1905 में अकबर की, लेकिन किस कारण हुआ, तो अतिसार रोग के कारण हो गया था। तो अकबर को न कोई हराया था, न कोई उसे, मतलब वो अपने बीमारी के कारण वो मर गया था, अतिसार रोग हो गया था उसको, ठीक है। अतिसार रोग होने के कारण उसकी मृत्यु हो गई थी, ये ध्यान रखिए। तो इसमें क्या है कि चलिए सवाल को फटाफट करते हैं, रिपीट करते हैं जहाँ से किए थे, है ना। और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिए। मैं नहीं चाहता कि अकबर का एक भी क्वेश्चन एक बार पढ़ें तो दोबारा भूल जाए, ठीक है। तो चलिए, हेमू जो है सूरशासक आदि शाह का किस पद पर था? तो याद रखिए प्रधानमंत्री के पद पर था। किस, किसे 24 युद्ध में से 22 युद्ध जीतने का श्रेय है? हेमू का। याद रखिएगा, फटाफट जवाब देंगे। आदिल शाह ने हेमू को किस उपाधि से सुशोभित किया? बताइएगा, विक्रमादित्य की। याद रखिएगा, हेमू ने दिल्ली में किसे परास्त कर शाही छत्र धारण किया तथा अपने नाम के सिक्के चलवाए? बताइएगा, तरगी बेग को। याद रखिएगा, तरगी बेग को। पानीपत की द्वितीय लड़ाई 5 नवंबर 1556 में किसके बीच हुआ? तो हेमू और बैरम खां के बीच हुआ, मतलब अकबर के बीच हुआ। अकबर ने कब, बताइएगा, अकबर ने कब दास प्रथा को, दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया? पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में। अकबर ने पंद्रह सौ बासठ में अपने आप को किससे मुक्त किया? तो हरमद, हरमद दल से किया, हरमल, हरम दल से किया। याद रखिएगा, अकबर ने तीर्थ यात्रा कर जो है कब समाप्त किया? पंद्रह सौ तिरसठ में। याद रखेंगे। अकबर ने जजिया कर पर प्रतिबंध कब लगाया? पंद्रह सौ चौंसठ में, है ना। फटाफट जवाब देंगे।
बताइएगा हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में किसके बीच हुआ था, ये बताइए, यहाँ से शुरू करेंगे। बताइएगा हल्दी घाटी का युद्ध जो है 1576 में किसके बीच हुआ था? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। फटाफट जवाब देंगे। अकबर ने काबुल की सूबेदारी किसे सौंपी? बताइएगा। वक्तुनिस, वक्त, वक्तुनिसा बेगम को, याद रखिएगा। बताइएगा अकबर ने कश्मीर विजय के लिए किसे भेजा? तो भगवान दास शाह कासिम खां को। फटाफट जवाब देंगे। दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है, ये बताइए। दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसे मानते हैं? खानदेश को, याद रखेंगे। अकबर ने खानदेश को कब जीता? बताइएगा। अकबर ने खानदेश को कब जीता? पंद्रह सौ, पंद्रह सौ इक्यानवे में, फिफ्टीन नाइन्टी वन में। अकबर ने सम्राट की उपाधि कब धारण की? तो दक्षिण विजय के बाद। दक्षिण विजय मतलब खानदेश को जीता था, याद रखिएगा। अबू फजल की हत्या किसने की थी, ये बताइए। अब्दुल फजल की हत्या किसने की थी, ये बताइए। फटाफट जवाब देंगे। बुंदेल सरदार वीर सिंह बुंदेला ने। अकबर की मृत्यु 16 अक्टूबर 1905 में हुआ था, किसके कारण हुआ था? अतिसार रोग के कारण हो गया था। बस इतना, बहुत ईजी प्रश्न, चलेंगे आगे की ओर। ये बताइए अकबर को कहाँ दफनाया गया? अब मृत्यु हो गई तो दफनाने की बात भी होती है, तो सिकंदरा के मकबरे में। किसके? सिकंदरा के मकबरे में, मतलब सिकंदरा के एक मकबरा था उसमें अकबर को दफनाया गया था, याद रखेंगे। आगे चलेंगे कि अकबर ने 1575 ईस्वी में, ठीक है, 75 ईस्वी में इबादत खाने की स्थापना कहाँ कराई? अब देखिए एक चीज़ मैं बता दूं, अकबर को सबसे फेवरेट जगह जो है ना फतेहपुर सीकरी का नाम सुने होंगे। फतेहपुर सीकरी उसे बहुत पसंद था, बहुत ज़्यादा। और सबसे ज़्यादा अगर पूछेगा आपको तो याद रखिएगा अकबर ने, याद रखिएगा अकबर ने सबसे ज़्यादा फतेहपुर सीकरी में ही अपना सारा चीज़ बनवाया था। जितना भी महल वहल होता था सारा चीज़ वो वहाँ बनवाता था। तो फतेहपुर सीकरी बहुत ही इसका फेवरेट था, ये ध्यान रखेंगे। तो अकबर से कोई भी सवाल आएगा अगर महल वहल की बात, तो एक दो छोड़ के सब फतेहपुर सीकरी बनवाया था। तो चलिएगा, अकबर ने 1575 ईस्वी में इबादत खाना की स्थापना कहाँ करवाई? तो याद रखिएगा फतेहपुर सीकरी ने कराई। कहाँ करवाई? तो याद रखिएगा कहाँ? तो फतेहपुर सीकरी में। अब फतेहपुर सीकरी में क्या करवाया? तो इबादत खाने की स्थापना कब करवाया? तो 1575 ईस्वी में। ऐसे ही सवाल घुमाते हैं मेरे दोस्त। आगे चलिएगा, अकबर ने मजहर नामक दस्तावेज कब जारी किया? अकबर ने एक मजहर नामक दस्तावेज जारी किया था और डेट इसका जरूरी है क्योंकि 1579 ईस्वी में, मतलब पंद्रह सौ उनासी ईस्वी में, उनासी मतलब अस्सी, उनासी अस्सी के लमसम में होता है। तो याद देखिए सेवेंटी नाइन, फिफ्टीन सेवेंटी नाइन में ईस्वी में हुआ था। तो अकबर ने मजहर नामक दस्तावेज कब जारी किया? तो 1579 में। अब उसके बाद क्या होता है कि अकबर ने पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में किस धर्म की घोषणा की? ठीक है, अब देखिए अकबर जो है, अकबर ने किया कि पंद्रह सौ बयासी में एक धर्म चलाया, उसकी घोषणा किया। तो कौन सा धर्म था? दीन ए इलाही। क्या धर्म था? दीन ए इलाही चलाया था, याद रखेंगे। अब दीन ए इलाही का पुरोहित कौन था? अब यहाँ बनता है, ठीक है, कि दीन ए इलाही जो चला था पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में अकबर ने घोषणा किया था वो धर्म का, उसका पुरोहित, पुरोहित का मतलब मेन लीडर कहिए जो कहना है, तो अबुल फजल। कौन था? अबू फजल, पुजारी कहिए जो कहना है आपको कर सकते हैं। तो अबू फजल जो था वो था आपको दीन ए इलाही का पुरोहित, ठीक है। चलिएगा आगे प्रश्न बनता है कि कौन, ठीक है, कौन हिंदू राजा ने दीन ए इलाही को स्वीकार किया? तो देखिए दीन ए इलाही को जो स्वीकार करने वाला हिंदू राजा था वो था आपका बीरबल। कौन था? बीरबल, जो कि अकबर का सबसे स्टोरियल जोड़ी बनता है। जितने भी स्टोरी है अकबर बीरबल, अकबर, अकबर बीरबल, तो समझिए बीरबल, ठीक है।
आगे सवाल बनता है कि अकबर ने कहाँ ईसाइयों को गिरी जो गिरजाघर होते हैं, ठीक है, अकबर ने कहाँ ईसाइयों को गिरजाघर बनवाने की अनुमति प्रदान की। अब ईसाई जो धर्म के लोग थे, ठीक है, वहाँ पे जो आए थे उन, उन, उन लोगों के लिए गिरजाघर बनवाने की अनुमति प्रदान की। तो याद रखिएगा आगरा एवं लाहौर में, कहाँ? तो आगरा एवं लाहौर में जो है अकबर ने क्या किया कि अनुमति दे दिया बनाने के लिए, क्या चीज़ के लिए? बनाने के लिए अनुमति दे दिया ईसाइयों के लिए गिरजाघर, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, बहुत सारा काम भी किया है। उसके बाद देखिए आगे सवाल बनता है कि अकबर ने जगत गुरु, अकबर ने जगत गुरु की उपाधि किसे प्रदान की? अब जगत गुरु की बात होती है तो अकबर का एक जगत गुरु थे, वो थे हरि विजय सूरी को। किसे मिला? तो हरि विजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि प्रदान किया था अकबर। याद रखिएगा बहुत सारा काम जो है करते गया था, जो कि सवाल बनते हैं। अकबर पर सर्वाधिक प्रभाव किस धर्म का पड़ा? ठीक है, तो अगर देखा जाए तो जोधा अकबर की कहानी सुने होंगे तो उस हिसाब से जोधा से प्रेम करता था, है ना, ये कहानी आप जान, बहुत फेमस है, ठीक है। लेकिन वास्तविकता में क्या है कि ये मतलब कहिए कि आसपास के जितने भी धर्म थे वो हिंदू धर्म से ये प्रभावित हुआ था ज़्यादातर, क्योंकि बचपन से वो उस माहौल में रहा था तो धर्म को देखता आ रहा था। और बाबर और हुमायूं जो है उतने धर्म की ओर ज़्यादा नहीं था, तो इसलिए वो जो माहौल मिला भारत में वो धर्म को अपनाया था। तो अकबर पर जो है सर्वाधिक प्रभाव जो है किस धर्म का था? तो हिंदू धर्म का था, याद रखिएगा। और अपने धर्म को भी अपने मतलब अपने धर्म को भी मतलब क्या बोलते हैं सम्मान करता था, दूसरे के धर्म को भी सम्मान करता था, और जितने भी धर्म थे जो भी विभिन्न प्रकार के भी जो थे उन सभी धर्मों को वो मानता था, ठीक है। मतलब वो धर्म के मामले में नहीं था, इसलिए तीर्थ यात्रा कर भी समाप्त किया था। चलिएगा आगे चलेंगे, आगे बताइएगा कि अकबर ने इलाही संवत कब जारी किया? तो याद देखिए पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में कब किया था? तो पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में 1583 में किया था अकबर ने इलाही संवत जारी किया था। आगे चलेंगे, अकबर ने बीरबल को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? याद रखिएगा अकबर ने बीरबल को कौन सी उपाधि प्रदान की? अब देखिए अकबर और बीरबल की जोड़ी आप जानते हैं, तो बीरबल जो है दीन इलाही को अपनाया तो अकबर तो खुश होगा जी। अब खुश हुआ तो कौन सी उपाधि दिया? कविराज एवं राजा की उपाधि दिया। ऐसा नहीं था कि कभी मतलब उपाधि दिया गया या जो भी कहिए, बीरबल जो है बहुत ही टैलेंटेड और बहुत ही मतलब चालाक कहिए, जो कहिए बहुत ही अच्छा कहिए, तो वो एक तरह से कविराज था, ठीक है। मतलब कवि हर क्षेत्र में वो बहुत ही कहिए कि उस समय के टैलेंटेड बॉय कहिए, ठीक है। तो अकबर ने बीरबल को कौन सी उपाधि प्रदान की? तो कविराज एवं राजा की उपाधि प्रदान की थी, ठीक है। चलिएगा अब आते हैं थोड़े बीरबल की बात। बीरबल की मृत्यु जो है किसके विद्रोह दबाते समय हो गया था? अब देखिए बीरबल जो है अब भाई कविराज है, धर्म की ओर चलता है, ठीक है, तो मृत्यु भी हो गया इसी के कारण, क्योंकि विद्रोह को दबाने गया था। कौन से विद्रोह थे? तो याद देखिएगा यूसुफ जाइयों के विद्रोह थे, हो गए थे। तो याद देखिएगा कभी बीरबल की जो मृत्यु होने का कारण है वो विद्रोह दबाने गया था, उस विद्रोह का नाम था यूसुफ जाइयों के विद्रोह हो गए थे, इसके कारण वो दबाने गया, उसी भीड़ में समझिए मृत्यु हो गई या जो कहिए मार दिया।
किसने अकबरनामा एवं आईने अकबरी की रचना की? अब देखिए अकबरनामा आईने अकबरी की रचना अबुल फजल ने किया। किसने किया भाई? तो अबुल फजल ने किया था, याद रखिएगा। अबुल फजल की ये प्रश्न आप जानते हैं कि किसने मृत्यु, किसने अबुल फजल को मार दिया? ये सवाल मैंने अभी करवाया है, आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, बताइएगा अबुल फजल को किसने मरवाया, मतलब कौन मारा था और कब मारा था, ये बताइएगा, ठीक है। मैंने अभी जस्ट पढ़ाया है तो आप बता सकते हैं। तो बताइए किसने अकबरनामा एवं आईने अकबरी लिखा? तो याद रखिएगा अबू फजल ने, मतलब सारा किताब तुर्की में सिर्फ एक किताब है और सारा किताब जो है आपका फारसी में है। तो मैं करवा दूंगा किताब पे, उसका एक लिस्ट है वो करवा दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। तो चलिए अकबरनामा आईने अकबरी जो है अबू फजल लिखा था, याद रखिएगा। आगे है अनवार, अनवार ए सुहैली, ठीक है। अनवार ए सुहैली ग्रंथ किसके अनुवाद हैं बताइएगा। तो याद रखिएगा पंचतंत्र की, पंचतंत्र जो कहानी होते थे, पंचतंत्र की कहानियाँ जो होती थी उसमें अनवार ए सुहैली ग्रंथ किसके अनुवाद हैं? तो पंचतंत्र के। सवाल यही होता है। तो ये जब भी होंगे तो फारसी में अनुवाद होंगे, ठीक है, ठीक है। तो याद रखिएगा पंचतंत्र का जो है अनुवाद जो हुआ था फारसी में, उसका नाम बुक का क्या है? तो अनवार ए सुहैली, ठीक है, नाम ही है। आगे चलेंगे, अकबर के सेवा में आने से पहले टोडरमल किसके दरबार में था? तो याद देखिए अकबर के सेवा में जब आना था, अकबर के सेवा में आया था, वित्त मंत्री जानते हैं टोडरमल को कहा जाता है, है ना। तो वित्त मंत्री टोडरमल जो था उस समय नहीं था, उस समय सबसे पहले उस समय शेरशाह का दरबार में रहता था टोडरमल। सोचिए टोडरमल था, लेकिन अकबर को परख था कि वो मेरे लिए किस काम के आएगा, कैसा व्यक्ति है, जहाँ रह रहा है वो जरूरी नहीं कि वो मेरा दुश्मन हो, है ना। तो वो समझता था कि किसे कहाँ पे, इसलिए उसे बाल बाका अभी तक कोई नहीं किया, वो बीमारी से मर गया, वो अलग बात है, है ना। इस तरह का देखिए जो तारीफ के योग्य है उसे तारीफ बनता है, जो तारीफ के योग्य नहीं है वो तारीफ के योग्य नहीं बनता, ठीक है। चलेंगे, जैसे हुमायूं के कुछ ऐसा ज़्यादा नहीं था, भागते चला, शेरशाह बहुत मजबूत था, शेरशाह देखिए बहादुर निकला। तो इस तरह का बहुत सारे इतिहास कहानियाँ हैं, ठीक है। जैसे महाराणा प्रताप हार तो गए, लेकिन महाराणा प्रताप महाराणा प्रताप थे, है ना। चलिए अकबर के भूमि, अकबर के भूमि संबंधी सुधारों का श्रेय किसे है? बताइए। अकबर के जो भूमि संबंधी जो सुधारों का श्रेय किसे जाता है? तो आप जानते हैं टोडरमल को जाता है। किसे जाता है? टोडरमल को ही जाता है, क्योंकि बहुत ही अच्छे ये कहिए वित्त मंत्री थे किसके? तो अकबर के। वित्तीय आयोग कहिए जो कहना है। भगवान दास अकबर के दरबार में नौ रत्नों में से एक थे, वे किन के पुत्र थे बताइएगा? भगवान दास। भगवान दास को कश्मीर विजय जीतने के लिए भेजा गया था, याद आया? मैंने पढ़ाया है तो याद आया होगा भगवान दास के बारे में। तो भगवान दास अकबर के दरबार में नौ रत्नों में से एक थे, वे किन के पुत्र थे? तो आमेर के राजा, याद रखिएगा आमेर के राजा भार, भारमल के पुत्र थे। सोचिए आमेर के राजा थे, आमेर के राजा जो थे वो भारमल का पुत्र थे, भारमल का पुत्र थे। भारमल बहुत ही अच्छे थे।
और बहुत ही फेमस है, इनका इतिहास अलग बताएंगे। अकबर ने भगवान दास को कौन सी उपाधि दी? तो अकबर ने जो है भगवान दास को कौन सी उपाधि दी? तो अमीर उल अमीरा के, याद रखिएगा अमीर उल अमीरा की उपाधि दी गई थी। उस समय उपाधि बहुत ही फेमस था, उपाधि मिलना समझिए बहुत बड़ी बात है। उपाधि मतलब कि कुछ राज दरबार में एक जगह बन जाना आपका। तो अमीर उल अमीरा जो है भगवान दास को उपाधि दिया गया था अकबर के द्वारा, ठीक है। आगे चलेंगे, तानसेन का जन्म कहाँ हुआ? ठीक है, तानसेन का जन्म कहाँ हुआ मेरे दोस्त? तो ग्वालियर में हुआ था, ठीक है, ग्वालियर जो आज एमपी में है, ठीक है। आगे चलेंगे, ध्रुव ध्रुपद गायन शैली का विकास जो है किसके समय में हुआ था? तो तानसेन के ही समय में हुआ था मेरे दोस्त। देखिए तानसेन का जन्म ग्वालियर में हुआ, ठीक है, नवरत्न में से एक है तानसेन। याद रखेंगे ध्रुवपद, ध्रुवपद गायन शैली का विकास, याद रखिएगा ध्रुव जो पद है गायन शैली का विकास कौन किया? तो तानसेन जी किए थे, तानसेन के समय में हुआ था, ये पूछ रहा है, का विकास हुआ था, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, उस समय शासन का शासन किसका था? अकबर का है, ये भी ध्यान रखेंगे। अकबर ने तानसेन को कौन सी उपाधि दी? अब सोचिए तानसेन जी इतने बड़े हैं तो भाई तानसेन को उपाधि तो बनता है, तो तानसेन को उपाधि मिला था काष्ठभरण। क्या मिला था? काष्ठभरण वाणी विलास की, याद रखिएगा काष्ठभरण, काष्ठभरण वाणी विलास की उपाधि मिला था, याद रखिएगा, ठीक है, काष्ठ ठ लग गया, ठीक है। अब्दुल रहीम खाने खाना कौन था? अब्दुल रहीम जो है खाने खाना, तो खाने खाना को उपाधि कौन दिया था? बैरम खां को दिया था। खाने खाना को उपाधि किसे मिला था? बैरम खां को। अब अब्दुल रहीम खाने खाना क्या हुआ? तो बैरम खां के पुत्र को मिला था, याद रखिएगा मेरे दोस्त, याद हो गया, समझ गया। बैरम खां को उपाधि सबसे पहले जब गद्दी पे बैठा था, सिंहासन पे बैठा था, तो उस समय जो है बैरम खां को क्या दिया था? खाने खाना की उपाधि दिया था। अब खाने खाना की उपाधि तो दिया तो बैरम खां को, अब बैरम खां के पुत्र को क्या देगा? तो अब्दुल रहीम खाने खाना। याद हुआ, कंफ्यूज नहीं होएगा। बैरम खां को खाने खाना की उपाधि दिया, अब बैरम खां के पुत्र को क्या दिया? अब्दुल रहीम खाने खाना की उपाधि। यही प्रश्न घुमाता है और इसी चीज को हम लोग गलती करते हैं, ठीक है। अकबर के रसोईया घर का प्रधान कौन था? अब देखिए रसोईया घर का जितना भी होता था उसमें खतरा बहुत भी रहता था, तो अकबर के रसोईया घर का प्रधान कौन था? तो हकीम हुक्काम। हकीम हुक्काम जो था अकबर के रसोईया घर का प्रधान था, याद रखेंगे, ठीक है। अकबर का दरबारी राज्य कवि कौन था? अब अगर पूछते अकबर का जो है दरबारी राज्य कवि कौन था, तो फैजी था। फैजी जो था वो उसका जो है अकबर के राज दरबार का कवि था, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे प्रश्न बनता है कि अकबर ने अपनी राजधानी आगरा से फतेहपुर सीकरी कब स्थान जो है स्थानांतरित किया, मतलब लाया। सोचिए, बोले तो कि फतेहपुर सीकरी इसको बहुत पसंद था, तो यानी क्या अकबर ने अपनी राजधानी आगरा से फतेहपुर सीकरी कब स्थानांतरित किया? पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में कर दिया था। कब किया था? तो पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में ये कर लिया था, याद रखेंगे।
आगे की ओर चलेंगे। आगे प्रश्न बनता है कि कौन राजपूत राजा ने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? तो एक ही था महाराणा प्रताप, जो कि हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, ये ध्यान रखिएगा। वो स्वीकार किया था कि मैं नहीं झुकूंगा, लड़ाई हुआ था, वो हार गए, वो अलग बात है, बहादुर तो थे। रानी दुर्गावती किस मुगल शासक के समकालीन थे? याद रखिए रानी दुर्गावती की अगर बात करें तो याद रखिएगा वो अकबर के शासनकाल के समय थे, याद रखिएगा रानी दुर्गावती। आगे चलेंगे, आगे प्रश्न है अकबर ने किसे अपना साम्राज्य का अग्रणीय कलाकार बताया? तो दसवंत को। किसे बताया? तो दसवंत को। याद रखिएगा अकबर ने किसे अपना साम्राज्य का अग्रणीय कलाकार बताया? तो दसवंत को बताया है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, अकबर के समय का सर्वोत्कृष्ट, सर्वोत्कृष्ट बोलिए चित्रकार, चित्रकार किसे माना जाता है? तो याद रखिएगा सर्वोत्कृष्ट मतलब बहुत ही फेमस था उस समय का चित्रकार, वो उसका नाम था वशवन। क्या नाम था? वशावन। वशावन जो चित्रकार था वो बहुत ही फेमस था उस समय का, ठीक है। गुजरात विजय की यादगार में, ठीक है, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण करवाया? याद रखिए किसका निर्माण कराया था बताइएगा। गुजरात जो विजय हुआ था, जीता था गुजरात, उसकी याद में अकबर ने क्या किया, किसका निर्माण करवाया? तो बुलंद दरवाजा का। जैसे ही बुलंद दरवाजा की बात करें तो गुजरात विजय की बात करेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ये सब जो है आपको आगे क्लियर होता जाएगा। प्रसिद्ध मुस्लिम, ठीक है, प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी, ठीक है, प्रसिद्ध मुस्लिम जो है शासिका जो थी चांद बीबी, आप अकबर योद्धा देखे होंगे उसमें आया होगा चांद बीबी, जिसने बरार को, बरार को अकबर जो है, बरार को अकबर को सौंपा, वह किस राज्य से संबंधित थी? अहमदनगर से संबंधित थी, याद रखिएगा। कहने का मतलब है कि प्रसिद्ध एक मुस्लिम थी, मुस्लिम शासिका थी चांद बीबी, जिसे बरार को, जिसने बरार को अकबर को सौंपा था, मतलब पकड़ के कहिए जो कहिए सौंप दिया था, राज्य से संबंधित थी तो अहमदनगर से थी चांद बीबी। सोचिए फिर शादी ब्याह तो हो ही जाएगा। आगे चलेंगे, आगे था कि मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रयुक्त प्रारंभ किया? तो सवाल उठता है कि जो मुगल शासन, जो प्रशासन था व्यवस्था में मनसबदारी प्रथा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अकबर का सबसे फेवरेट कहिए जो भी कहिए फेमस क्वेश्चन बनता है। तो मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? तो अकबर ने किया। देखिए सवाल उठता है, ठीक है, मनसबदारी किसने शुरू किया, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, तो अकबर ने किया। अपने काल का महान संगीतज्ञ जो तानसेन किसके दरबार में थे? देखिए अकबर के दरबार में थे। ये सवाल है, उपाधि ही मिला था इनको। कास्ट, कास्ट क्या था आप पढ़े हैं, उसका जवाब दीजिए, क्या नाम था बताइएगा। मुगल काल की राज्य भाषा थी, मुगल काल की जो राज्य भाषा थी फारसी थी, फारसी थी। याद रखिएगा मुगल काल की राज्य भाषा अगर पूछा जाए तो फारसी थी। बस तुर्की अगर देखा जाए तो बाबर के ही समय था, उसके बाद समाप्त हो गया था, फारसी चलने लगा था, ठीक है। सती प्रथा जो है, सती प्रथा का जो है, सती प्रथा की भर्त्सना करवाने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो याद रखिएगा अकबर था। मतलब कहने का भर्त्सना कहने का मतलब समाप्त करने के लिए एक तरह से कहिए था।
दहशाला बंदोबस्त संबंधित था। दहशाला जो है बंदोबस्त जो है किससे जुड़ा हुआ है? टोडरमल से संबंधित था। याद रखिएगा दहशाला बंदोबस्त जो है शुरू कहिए जो कहिए उससे संबंध जो रखते थे वो थे टोडरमल, जो कि राज दरबार का एक तरह से वित्त मंत्री के रूप में जाने जाते थे। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, बहुत ही इजी प्रश्न था, बहुत ही अच्छा प्रश्न था। तो याद रखिएगा तानसेन को किस नाम से उपाधि दिया गया था ये बताइएगा आप, कि बताइए क्या नाम था। मैं तो बताया क से शुरू था, कास्ट भी था, लेकिन आगे उपाधि आप कमेंट करिएगा क्योंकि मैंने पढ़ाया है उस video को, आपको याद हो जाना चाहिए। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। तो चलिए बताइए अब यहाँ सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। अकबर के शासनकाल में महाभारत जो है का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया, वह किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिए रजनामा के नाम से जाना जाता है। अब सवाल उठता है, तीन सवाल बनते हैं इसका। महाभारत जो है किस भाषा में, अ, लिखा गया, मतलब किस भाषा में अनुवाद किया गया? तो फारसी भाषा। किस भाषा में अनुवाद किया गया? तो फारसी भाषा में अनुवाद किया गया। किसके शासनकाल में हुआ? तो अकबर के समय में ही हुआ भारत, महाभारत का फारसी। अब फारसी भाषा में, अब उसका नाम क्या है? रजनामा। याद रखेंगे, ऐसे ही सवाल बनते हैं और ये पूछ चुका है, ऐसा भी नहीं कि आप बोल सकते हैं कि नहीं पूछा है, पूछा ही है। सेट प्रैक्टिस दे रहे होंगे तो पता ही चला होगा। अकबर द्वारा बना जो अकबर द्वारा जो है बनवाए गए जो है उपासना भवन जो होता है, उपासना भवन कहिए, पूजा गृह का क्या नाम है? मतलब अकबर द्वारा बनवाया गया था एक उपासना भवन, उपासना भवन को कह सकते हैं पूजा गृह कहते हैं, के नाम से जाना जाता है। तो उसे कहते हैं इबादत खाना। क्या कहते हैं? इबादत खाना। तो उपासना भवन को ही इबादत खाना के नाम से जाना जाता है, जो कि अकबर द्वारा बनवाया गया था। याद रखिएगा, तो याद रखिएगा इबादत खाना को हम लोग उपासना भवन भी कह सकते हैं, पूजा गृह भी कह सकते हैं, लेकिन किसके द्वारा? तो याद रखिएगा अकबर के द्वारा बनवाया गया था। याद रखिएगा अकबर के शासनकाल में बना था, ये भी बोल सकते हैं। सवाल कई तरह से पूछे जा सकते हैं, क्योंकि इसी सवाल को कितनी बार पूछना है, लेकिन पूछना तो है ही। और इससे अकबर से तो एक दिन एक से न दो क्वेश्चन तो भाई पूछेगा ही, मुगल को तो छोड़ेगा नहीं। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कमल, जरी कमल की उपाधि से अलंकृत किया गया था? अलंकृत मतलब उपाधि दिया गया था। तो याद रखिएगा मोहम्मद हुसैन को। किसे? तो मोहम्मद हुसैन को याद रखिएगा। तो अगर पूछे कि मोहम्मद हुसैन को किस उपाधि से सम्मानित किया गया, तो ज-, जरी कमल की उपाधि से। बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए मेरे दोस्त कि जरी कमल जो है सवाल बहुत ही यूनिक है, ये पूछ सकता है और ये पूछेगा भी। तो जरी कमल जो है मोहम्मद हुसैन को उपाधि दिया गया था अकबर के द्वारा। ठीक है, मजबूरी, चलिए क्या लेक्चर दूं, फालतू लेक्चर नहीं देना चाहिए, नहीं तो फिर आप लोग कमेंट करिएगा कि पढ़ाने पे ध्यान दें। तो चलिए <laughs> सॉरी, चलिए अकबर ने श्री कमल, ठीक है, अब देखिए जरी कमल को मोहम्मद हुसैन, अब श्री कमल की उपाधि किसे मिला? अकबर बहुत सारा उपाधि दिया है, ये ध्यान रखिएगा। तो श्री कमल की याद रखिएगा अब्दुल अस, अब्दुल, अब्दू, अब्दू याद रखिएगा, अब्दू को अलग कर दिएगा, अब्दुल ससमद याद रखिएगा, ससमद याद रखिएगा, अब्दुल ससमद को जो है श्री कमल की उपाधि दिया गया था, अब्दुल ससमद को, अब्दुल ससमद को। ठीक है, आगे चलेंगे, आगे बहुत ही अच्छा प्रश्न है, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत जो है, इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? देखिएगा बौद्ध विहार बुद्ध भगवान, अब सोचिए बौद्ध विहार एक बुद्ध भगवान को मिला था, वो बनाया गया था, तो याद रखिएगा अकबर द्वारा बनाई गई थी बौद्ध विहार, याद रखिएगा वो उसका नाम था पंचमहल। तो ठीक है, पंचमहल ही बौद्ध विहार की नक्शे की तरह बनाया गया इमारत था, याद रखिएगा। और कौन बनवाया था? तो अकबर बनवाया था, याद रखिएगा। यही सवाल अब प्रश्न पूछता है मेरे दोस्त। आगे चलेंगे। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध जो है राजपूत के, राजपूत के जिस गृह से स्थापित किया वह था क्या? तो कछवाहों। याद रखिए कछवाहों में एक राजपूत से विवाह किया था, याद रखिएगा। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध अपना-, अपनाया था, राजपूत के जो है राजगृह से स्थापित किया था, याद रखिएगा कछवाहो। क्या? कछवाहो। आगे चलेंगे। आगे है कि प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है। प्रसिद्ध जो संगीतज्ञ है तानसेन का मकबरा कहाँ है? ग्वालियर में है। कहाँ है? तो ग्वालियर में है, याद रखिएगा। तानसेन कहाँ के थे? तो ग्वालियर के थे, तो उन्हीं का जहाँ जन्म हुआ था वहाँ बना दिया गया था मकबरा, ठीक है। तो तानसेन का मकबरा अगर पूछे संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा तो ग्वालियर में ही बताइएगा, ठीक है, जहाँ जन्म वहाँ मकबरा। अकबर द्वितीय बनाई गई, ठीक है, अकबर द्वितीय जो है बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती है। अकबर द्वारा जो बनाई गई है जो श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती है कहाँ? तो फतेहपुर सीकरी। मैंने बताया, बार बार मैंने बोला है, फतेहपुर सीकरी अकबर का फेवरेट जगह है, प्लेस है, जो कहना है कर दीजिए। तो याद रखिएगा श्रेष्ठतम इमारतें जितनी भी बनी है फतेहपुर सीकरी में, ये सवाल देखिए यहाँ भी पूछा है, तो याद रखिएगा। और, और सब अलग अलग है, शाहजहाँ अलग है, जहांगीर अलग है, औरंगजेब अलग है, ये सब अलग अलग है। देखिए मुगल अकबर जो है कि अपना फतेहपुर सीकरी फिक्स था। मुग़ल सम्राट अकबर के समय, ठीक है, मुग़ल सम्राट जो है अकबर के समय का सबसे प्रसिद्ध चित्रकार था दसवंत। कौन था? दसवंत। अगर पूछा जाए कि अकबर के समय का सबसे प्रसिद्ध चित्रकार कौन था, तो दसवंत, याद रखिएगा दसवंत, याद रखेंगे। आपसे एक सवाल, मुग़ल सम्राट जब, अ, जो है सम्राट की उपाधि कब लिया था बताइएगा, कौन से जीतने के बाद? ये मैंने करवा चुका हूं इसलिए मैंने ये सवाल किया। अकबर के शासनकाल में जो है पुनर्गठित केंद्रित, ठीक है, केंद्रित प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख था। अब बताइएगा, अब देखिए सैनिक पे भी ध्यान दे रहा था, ये हर क्षेत्र में ये ध्यान दिया है अकबर, ठीक है। तो मीर वक्स जो है बख्शी, मीर बख्शी, या देखिए बख्शी ख है, ठीक है, बख्शी बोलिएगा, मीर बख्शी। तो अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रित प्रशासन जो है तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख था कौन? मीर बख्शी, याद रखिएगा बख्शी, ठीक है, याद रखिएगा सैनिक का प्रमुख था। आगे चलेंगे, आगे सवाल है हमीद बानू बेगम, बहुत ही प्रसिद्ध है हमीद बानू बेगम। कौन थी? तो अकबर की माता थी, याद रखिएगा हमीद बानू बेगम अकबर की माता थी, ये ध्यान रखिएगा, ये भूलिएगा नहीं, मतलब हुमायूं की पत्नी हुई, ठीक है। अकबर ने साम्राज्य जो है, अकबर ने साम्राज्य विस्तार का आरंभ किस विजय से किया बताइएगा? अकबर ने साम्राज्य विस्तार का आरंभ किस विजय से किया? तो मालवा विजय से शुरू किया था, याद रखिएगा। तो अकबर ने साम्राज्य जो है, अकबर ने साम्राज्य विस्तार का आरंभ किस विजय से किया? तो मालवा विजय से किया था, यह ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे बताइएगा, जो है स्मिथ, ठीक है, सिम्थ, सिम्थ इसको बोलते हैं, ने अकबर ने किस अभियान को ऐतिहासिक दुर्ग दुर्तगामी अभियान कहा? सिम्थ, याद रखिए सिम्थ इसे पढ़ते हैं, स्मिथ नहीं सिम्थ, ठीक है। सिम्थ ने अकबर के किस अभियान को ऐतिहासिक दुर्ग दुर्गगामी अभियान कहें, मतलब अभियान कहा? तो गुजरात अभियान को दुर्गगामी जो है अभियान कहा है, ऐतिहासिक दुर्गगामी अभियान कहा है। इस जो है सीमित, सीमित, अस्मित होते लेकिन सीमित है, सीमित मतलब ने कहा है, मतलब अंग्रेज है जो जिसने कहा था, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान कौन था? अकबर का सबसे अंतिम विजय जो हुआ था असीरगढ़ विजय का अंतिम इसका अभियान था असीरगढ़। पूछेगा अंतिम जो है विजय अभियान कौन था? तो असीरगढ़ विजय था, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, किस, किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा? तो याद रखिएगा बंदायुद्दीन को जो है इस्लाम का शत्रु कहा है, याद रखेंगे। किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा है? तो बदायुद्दीन जो है दीन को इस्लाम का शत्रु कहा है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, आगे है कि किस जाट नेता ने बादशाह के मकबरे को हानि पहुंचाई तथा अकबर की कब्र को खोदकर उसकी हड्डियों को जला दिया? बताइएगा कौन ऐसा था जाट नेता, बताइए, जो कि बादशाह के मकबरे को हानि पहुंचाई और अकबर की कब्र को खोदकर हड्डी को जला दिया। तो याद रखिए राजा, राजा राम, याद रखेंगे राजा राम ने क्या किया कि हड्डी को निकाला और जला दिया, समझ गए, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे चलेंगे, किसने अकबर को जिलाल ए इलाही, ठीक है, किसने अकबर को जिलाल ए इलाही, खुदा की परछाई एवं फर्ज ए इजदी, खुदा से निकलने वाली रोशनी कहा है? अबू फजल, ठीक है, अबू, अबू फजल ने कहा है, याद रखिएगा। आगे चलें, दीवाने ए वजीरात ए कुल, याद रखिए दीवाने ए वजीरात ए कुल नामक नए पद की स्थापना किसने की? तो याद रखिएगा अकबर ने किया है, याद रखेंगे। दीवाने ए वजीरात ए कुल नामक नए पद की स्थापना किसने की? तो अकबर ने की है, ये ध्यान रखिएगा। बीरबल का असली नाम क्या था? बीरबल का असली नाम क्या था? महेश दास था, याद रखिएगा, महेश दास था, याद रखेंगे। तानसेन का असली नाम क्या था? तो राम तनु पांडे नाम था, याद रखेंगे तानसेन का। प्रसिद्ध तानसेन का मकबरा स्थित है ग्वालियर में, ये आपको भी पता है, सिर्फ रिपीट हो रहा है, ध्यान रखिएगा, ये जरूर पूछता है, देखिएगा। बीरबल का असली नाम क्या है? तो महादेश दास, याद रखिएगा। तानसेन का असली नाम क्या है? राम तनु पांडे, याद रखिएगा, ये ज्यादा पूछता है, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे है अकबर के दरबार में प्रमुख राजपूत सरदार था, कौन था? तो मानसिंह था। अकबर के दरबार में प्रमुख राजपूत में अगर जाना जाए तो मानसिंह, मानसिंह भी ग्वालियर में ही था एक तरह से, ठीक है, था का है, जाइए ग्वालियर घूमेंगे तो मानसिंह का महल भी दिखेगा।
हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो मान सिंह ने किया था, याद रखिएगा। हल्दी घाटी का जब युद्ध हुआ था ना, तो मुगल सेना का नेतृत्व करने वाला कौन था? तो ये था मान सिंह। 1556 में हुआ था, है ना, पंद्रह सौ छ-, सॉरी, पंद्रह सौ छिहत्तर में, है ना, 1556 में तो पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था, ठीक है। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? 1576 ईस्वी में हुआ था, ये आपको पता है। चलेंगे आगे बताइएगा, 1572 ईस्वी में अकबर ने किसे पराजित कर अहमदाबाद पर अधिकार कर लिया? तो याद रखिए मुजफ्फर खां तृतीय को हराकर यह है अहमदाबाद पर कब्जा कर लिया था, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, किस सिख गुरु को अकबर जो है, किस सिख गुरु को अकबर ने अमृतसर में मंदिर निर्माण के लिए 500 बीघा जमीन दान में दिया था? तो रामदास को दिया था। देखिएगा क्वेश्चन बहुत ही अच्छा प्रश्न है। रामदास को 500 बीघा जमीन दान में दिया, कौन सम्राट था? तो अकबर था, जो कि मुगल का सम्राट जो था अकबर, उसने सिख गुरु रामदास को 500 बीघा जमीन में दान में दिया था अमृतसर के मंदिर निर्माण के लिए। कौन सा के लिए? अमृतसर के मंदिर निर्माण के लिए, समझ गए। नवरत्नों में, नवरत्नों में अकबर का सर्वाधिक प्रिय कौन था? तो बीरबल, याद रखेंगे। इसलिए कहानी अकबर बीरबल की ज़्यादा फेमस, मतलब फेमस हुआ है। संगीत कला की दृष्टि से किस मुगल बादशाह का शासन सर्वोत्तम कहा जाता है? तो अकबर का, याद रखिएगा, अकबर का कहा जाता है सर्वोत्तम। उसके बाद थोड़े से उटपटांग हो जाते हैं, फिर औरंगजेब तो वहाँ दुष्ट निकलता है। चलिएगा, हिंदू को राजकीय संरक्षण, संरक्षण प्रदान करने वाला प्रथम बादशाह अकबर ही था। हिंदुओं का जितना भी संरक्षण था वो जब भी तो अकबर करता था, याद रखिएगा। अकबरकालीन उत्तर भारत के हिंदी विद्वान में किस सर्वश्रेष्ठ स्थान प्राप्त किया था? अकबरकालीन उत्तर भारत के हिंदी विद्वानों में किसे सर्वश्रेष्ठ स्थान प्राप्त है? तो तुलसीदास को। यही जवाब देखिएगा, तुलसीदास जो थे हिंदी विद्वानों में सबसे प्रसिद्ध थे, जो कि इन्होंने अकबर ने क्या किया, तुलसीदास को सम्मानित करता था और बहुत ही सर्वश्रेष्ठ स्थान पे प्राप्त है। अकबर की लगान जो व्यवस्था थी किस पर आधारित थी? तो याद रखिए मनसबदारी व्यवस्था पर आधारित किया गया था, याद रखेंगे। लगान जो भी होता था मनसबदारी के आधार पर किया जाता था, याद रखेंगे। रूप चित्रकारी की शुरुआत किस शासन के समय में हुआ था? तो अकबर के शासनकाल में हुआ था, याद रखेंगे। रूप चित्रकारी की शुरुआत जो है किस शासन के समय में हुआ था? तो अकबर के शासनकाल में हुआ था, याद रखेंगे। अकबर की अधीनता स्वीकार करने वाला कौन सा राजा प्रसिद्ध संगीत, सं-, संगीतकार था? याद रखिएगा, अकबर के अधीनता स्वीकार करने वाला कौन सा राजा जो है प्रसिद्ध, प्रसिद्ध कहिए संगीतकार था? तो बाजा बहादुर, बाज बहादुर कह सकते हैं, बाजा बहादुर भी कहीं कहीं होता है, तो बाज बहादुर कहेंगे। दस्तान ए अमीर हमजा, याद रखिएगा, दस्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया जा, किया गया है? बताएंगे, दस्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया है? तो अब्दुस, अब्दुस शहमद के द्वारा किया गया है, यह ध्यान रखेंगे। देखिए तो सवाल में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल जो, जो आए हैं वो ध्यान रखिएगा। ये अकबरकालीन, ये ज़्यादा सवाल आया है अकबरकालीन जो उत्तर भारत का हिंदी विद्वान में किसे सर्वश्रेष्ठ स्थान मिला है? तो तुलसीदास को, याद रखिएगा।
ये भी सवाल देखिए आपके लिए बहुत ही है कि अकबर के, की लगान व्यवस्था किसने पर आधारित है, मनसबदारी प्रथा पर आधारित है, ठीक है। ये सवाल आया है। यहाँ सवाल आया है कि देखिए ये शिव गुरु पे आया था, ठीक है, कि किस शिव गुरु को अकबर ने अमृतसर मंदिर बनाने का निर्माण के लिए 500 बीघा जमीन दिया था, तो रामदास को दिया था अकबर ने, ठीक है। सबसे प्रिय कौन था, तो बीरबल था, ये भी आया है। याद रखिएगा हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया था, तो मानसिंह किया था। और कब आया था हल्दी घाटी, ये फेमस है, ये आप बताइएगा कब हुआ था, मैंने बताया है, आप बताएंगे। इसमें देखिए असली नाम, बीरबल का असली नाम पूछ रहा है, ठीक है, तानसेन का असली नाम पूछता है, ये सब फेमस है। तानसेन का मकबरा पूछता है, मानसिंह का जो है महल पूछता है, बताइएगा कहाँ है, ठीक है। और इसमें सबसे ज़्यादा ये पूछा है कि बादशाह मकबरे का जो है हानि पहुंचाने वाला जो था ये ज़्यादा फेमस था, राजा राम, याद रखिएगा, ठीक है। इस तरह के पूछता है। इस्लाम का शत्रु कहा जाता है, याद रखिएगा अकबर को किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा था, तो ये, ये जो है बदायूद्दीन जो है ये जो था ये कहा था, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे प्रश्न पूछे, बहुत सारे जो अकबर का था सबसे बड़ा क्वेश्चन बनता है, इसलिए अकबर का टोटल क्वेश्चन मैंने करवा दिया, एक भी क्वेश्चन वन लाइन से नहीं होगा। जब अकबर का खत्म होगा मुगल का, तो इसका ऑब्जेक्टिव जब मैं करवाऊंगा तो आपको हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिए।